बीते एपिसोड में देखने को मिला था कि आरोही अब तक अस्पताल में भरती है और उसे होश नहीं आ रहा लेकिन अपकमिंग एपिसोड में एक बड़ा ट्विस्ट आने वाला है शो में अक्षरा अपनी पुरानी जिंदगी में लोटने का सोचेगी बीते एपिसोड में यह भी देखने को मिला था कि आरोही की खराब तबियत के बारे में जानकर अक्षरा काफी परेशान है और अभिम्यों उसे फोन करके रोही के लिए जैम बनाने के लिए कहता है वही अपकमिंग एपिसोड में अक्षरा बुखार में भी रोही के लिए जैम बनाती है इस ब इसके बाद अक्षरा अपनी पेकिंग करती है और उदयपूर जाने के लिए फ्लाइट की टिकट बुक करती है। दूसरी तरफ कहानी में काईरव का ट्राक भी शुरू हो गया है जो काफी समय से देख नहीं रहा था। काईरव को अब अभिम्यू पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं है। ऐसे में वह अपनी बहन को गोयन का हाउस में ले जाने की बात करता है। इसी बीच वह अपनी बहन के लिए स्पेशल डॉक्टर भी अस्पताल भेजता है जिसे आरोई से मिलने नहीं दिया जाता है। इसी वजह से अभिम्यू से बात करने पहुंचता है। इस मौके पर अभी उसे बोलता है कि उसे बिर्ला हाउस पर विश्वास करना होगा। आगे आपको देखने को मिलेगा कि अक्षू घर से निकलने ही वाली होती है तभी आरोई को होशा जाता है। आरोई अभी से बात करती हुई भी दिखेगी।